हेलो फ्रेंड्स, मैं अमरजीत आप सभी को हमारे channel a smart help पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि अगर आपको फेसबुक पर अपना पेज बनाना है तो वो आप पेज कैसे बना सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स फेसबुक में ग्रुप और पेज अलग अलग होते हैं, तो मैं इस वीडियो में आपको पेज बनाने के लिए बता रहा हूँ। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा कि आप facebook par page kaise bana सकते हैं, उसके बारे में डिटेल्स में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जब वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर और देखते हैं कि आप फेसबुक par page kaise bana सकते हैं।
facebook par page बनाने के लिए फ्रेंड्स आपको सबसे पहले फेसबुक अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा जो कि मेन पेज का होता है। दाहिने साइड कॉर्नर पर एक थ्री लाइन होता है जो मेनू का आइकन होता है फ्रेंड्स, उस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद नीचे में एक फ्लैग का आइकन बना हुआ होता है और उसमें लिखा हुआ होता है पेज, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, लेकिन सबसे पहला ऑप्शन जो है क्रिएट का, हम लोगों को इस पर क्लिक करना है। क्रिएट your page पर क्लिक करने के बाद नीचे गेट स्टार्टेड लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेज नेम पूछ रहा है, तो अगर आपको अपना नाम से पेज बनाना है तो नाम से भी बना सकते हैं, यूट्यूब चैनल के नाम से बनाना है उसके नाम से भी बना सकते हैं। मतलब कि जिस नाम से आपको अपना पेज बनाना है वो नाम यहाँ पर डालकर और नीचे से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कैटेगरी पूछ रहा है कि आपका जो facebook page का कैटेगरी है वो किस कैटेगरी का है, मतलब कि आप जो पेज बना रहे हैं उसमें किस रिलेटेड पोस्ट डालिएगा या वीडियो डालिएगा, तो उसी से रिलेटेड यहाँ पर आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना होगा। तो अगर आपको यहाँ पर देखिए शॉर्टकट में दिया हुआ है musician band, health and beauty and grocery store. अगर आपको इसके अलावा कोई और कैटेगरी सिलेक्ट करना है तो ऊपर में सर्च लिखा हुआ है, इसमें आप जो भी कैटेगरी सर्च कीजिएगा यहाँ पर आपको मिल जाएगा। जैसे कि मान लीजिए आपको डालना है टेक्नोलॉजी, तो आप लिखिएगा यहाँ पर टेक्नोलॉजी, तो यहाँ पर देखिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी या स्कूल, जो भी आपको डालना होगा आप यहाँ पर सर्च कीजिएगा, वो कैटेगरी आ जाएगा। और उसे जैसे कि यहाँ पर स्कूल है, स्कूल पर क्लिक कीजिएगा तो ये कैटेगरी ऐड हो गया। जितना भी आप कैटेगरी ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर ऐड कीजिएगा और क्रिएट पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जनरल में आपको बायो लिखना है, अपने बारे में लिखना है, अपने पेज के बारे में लिखना है कि आप किस रिलेटेड पेज बना रहे हैं। उसके बाद नीचे में कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको देना है। अगर आपका वेबसाइट है तो यहाँ पर वेबसाइट का लिंक दे दीजिए या यूट्यूब चैनल का लिंक दे दीजिए। नीचे में ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, इसे आप छोड़ भी सकते हैं फ्रेंड, भरना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर ये सब डिटेल्स आप देना चाहते हैं तो यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। नीचे में लोकेशन है तो लोकेशन आप डाल दीजिएगा। और नीचे में ऑप्शन दिया हुआ है ये तीन ऑप्शन कि आपका जो वर्क है, पेज है, वो कितने घंटे काम करेगा। तो यहाँ पर no hours available, always open या स्टैंडर्ड आवर्स। स्टैंडर्ड आवर्स पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर मैनुअली आपको डे भी सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको इसमें से जो बेटर लगे आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। अगर ऑलवेज ओपन करना है तो ऑलवेज ओपन पर क्लिक कर दीजिएगा। और सारा डिटेल्स फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अब अपना प्रोफाइल सेट करना है और इसमें आपको एक बैनर सेट करना है। तो यहाँ पर आप बैनर और प्रोफाइल सेट कर लीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है एडिट एक्शन बटन, आपको इस पर क्लिक करना है। एक्शन बटन पर क्लिक करने के बाद नीचे ट्राई इट लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप जो भी यहाँ पर एक्शन बटन यूज करना चाह रहे हैं, अगर आपका कोई बिजनेस है सेंड व्हाट्सएप मैसेज, तो यहाँ पर आप अपना व्हाट्सएप नंबर को भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि उस पर अगर कोई क्लिक करता है डायरेक्ट वो आपके व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकता है। कॉल नाउ एक्शन बटन आप सेलेक्ट करते हैं तो डायरेक्ट वो वहाँ से आपको कॉल लगा सकता है। तो इसमें से जो भी आपको सेलेक्ट करना होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा इनवाइट फ्रेंड्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर जब क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जो आपके फ्रेंड लिस्ट होंगे वो यहाँ पर आ जाएगा और उनको आपको इनवाइट कर देना। अगर आप इसे नहीं करना चाहते हैं तो नीचे से डायरेक्ट आप नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलता है। तो ये जो नीचे वाला ऑप्शन है इसे आप डिसेबल कर दीजिएगा और उसके बाद डन पर क्लिक कर दीजिएगा। डन पर क्लिक करने के बाद आपका जो पेज है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है, जैसे कि आप मेरा स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप facebook page बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के थ्रू क्रिएट कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।